Hello my dear students and guardians, देखिए, इस वीडियो में मैं बात करूँगा LNM IIT के admission process की, देखिए, लास्ट येर LNM IIT के पे जो बहुत डीटेल वीडियो मैंने बनाया था, उस पे मुझे बहुत views भी मिले थे, लोगों के बहुत comments भी आये थे, और शायद कह सकते हैं कि शायद उसके चलते थो हर येर की तरह थोड़क बढ़ रहे थे और लास्ट येर इनका record और अच्छा गया और जल्दी सारे अच्छे branches यहाँ पे close हुए, ठीक है तो वो सारी बात भी cut-offs की बात भी मैं आपको करूँगा, अब ये publicly published नहीं करते हैं, but what I have known through the students, I'll share that data in the video too, तो ये सबसे पहले बा mechanical engineering plus five year dual degree in CSE and ECE, चीक है, तो इनके चार admission modes हैं, जिसमें आपके लिए तीन ही काम के रहते हैं, अब DASA भी उनके लिए होगा जो बाहर foreign में पढ़ रहे थे, आप लोगों के लिए दो ही mode है, direct और regular, direct mode है, cable board toppers के लिए, उन boards के जहां पे meritless published होती है, भी तो exam का पता नहीं ह I won't talk about that, we would be only talking about the regular mode of admissions, जो यहाँ पे अपने लिए applicable होंगे, तो देखिए, 5th में से इन्होंने start कर दी हैं, applications online and 30th June तक आप यह भर सकते हैं, देखिए, इनका admission process क्या होता है, यह आपके J.E.Main के paper 1 score के basis पे आपको admissions देते हैं, वो ही एक main चीज है, बात में कुछ basic eligibility criteria है, 60% marks in class 10, प्लस वो subject combinations की eligibility है, जो mostly आप satisfy करेंगे, ऐसा को 12th का बहुत hard and fast, यहाँ पर 75-80% वाला कुछ नहीं है, तो 30th June last date है, आपको apply करने की, मुझे उमीद है कि शयाद exam delay हुए, तो यह date और भी बढ़ सकती है, वाट अभी 30th June मान के चलें, यह आपको बताया गया है, seats कितन NCC, जनरली लोग इनको जादा प्रिफर यहाँ करते हैं, प्लस आप 10-10 seats in the 5-year dual degree or the integrated dual degree program that you have, ठीक है, और बागी सारी चीज़े हैं, आपको details eligibility जैसे मैंने का, बस वही paper one की, आपको mainly उसी score के business पे यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है, application form आपको online नहीं बढ़ना है, 1600 कुछ भी नहीं होता, जो इस college की बहुत important बात है, और वो जो मेरा वीडियो आपने साथ में देखा है, अभी cards में आपको देखेगा, उसमें भी जा सकते हैं, बहुत detailed बात उसमें मैंने पहले भी आप लोगों के लिए कर रखी है, तो merit list का preparation अगरा समझा रखा है, fees की बात देखते हैं ये कि 10% per annum का एक tentative increment आप मान के चलिए, तो अगर आप 4-5 साल का projection करते हैं, तो उसमें incremental cause देखेगा, hostile mass charges भी आपको दे रखें, 21,000, hostile charge per semester, electricity charge, mass charge, student activity charge, mass charges, adjusted as per the actuals, जो भी अपन कहते हैं, उस तरीके से आएगा, तो ये एक important चीज इनकी यहाँ पे रहती है, तो और ये residential ही है, वो ही मान के चलिएगा, कि आपको रहना ही पड़ेगा, जैसा मैंने का था, the governing council of LNMIT reviews the fee structure periodically, there will be an annual increase of approximately 10% in fee, ये यादर किएगा, तो ये एक important इनका point है, बागी बात आते हैं, देखें, main चीज, college क्यो जाना है, भाई, सबसे बड़ा main चीज वहती है, अच्छे से गंड़क की है, and finally students का कहना था, they have been cooperative to the college admin as well, तो college की तरफ से सही manage किया गया, covid time पर, वैसे भी देखें, CSI, EC Institute के लिए manage करना चाथ थोड़ा, जादा easier रहता है, अब placement की बात करें, तो देखें, ACR का, being a covid year, 445 के batch strength में, 365 students इनके लिए register हुए थे, placements में, उनमे job दिला दिये है, as per this data, 329 total job offers है, जो शद और भी increase कर सकते हैं, क्योंकि यह data थोड़ा सा पुराना है, March तक का, इन्होंने बोला है, ongoing है, शहाद इसमें थोड़ा increment भी, अभी में next page पे आपको इनके बताऊंगा, और total 42 companies visit हुए है, last year 70 होई थी, इस बार 42 हुए है, ठीक है, इतना you can make it out, तो last year 94% students को place करा दिया था, इस बार भी 83% लगबग students, 82% students को इन्होंने place करा है, highest is 58.85 जो मुझे बताया गया है, Google की तरफ से offered है, जो यह figure लिखावा है, and 10.34 is the average और median भी बड़ा अच्छा है, और देखिए, last year batch की बड़ी अच्छी सी बात इन्होंने बुर entrepreneurship start किया, 16 students higher studies के लिए गए, 19 are working as freelancer, 24 place नियुए, and 46 are on the preparation break, तो पूरा detail इन्हों दिया है, हमारे students क्या-क्या कर रहे है, so it's good, majorly colleges को पता भी नहीं होता है, कि student कर रहे है, जो college के थुरू place नहीं हो, उसके अलावा data generally नहीं रखते, companies सारी आपको दिख रही है, अच्छी सी ह यह नहीं कही, किसी alumni का start-up है, और यह भी एक अच्छा package offer करते हैं, और details एक ही है, 5 year के नहीं नहीं दिया है, यहापे, इस year का median package थोड़ा सा dip हुआ है, being a COVID year, it's expected, so it's 8, but 8 median is a good enough thing, हाँ, इस data में एक चीज़ याद रखिए, generally यह जो जितने भी colleges देते हैं, यह लोग actually CTC को budget is माल लेते हैं, typically वो CTC में कही सारे stock options और बहुत सारे variables भी होते हैं, जिसको ideally में तब सभी include करते हैं, तो इनका भी गलत नहीं गाएंगे, so वो figures थोड़ा एच्छे लगते हैं, to realistically थोड़ा जो आपके in-hand यह actually में जो आपको payout होगा, थोड़ा सा reduce होता है, बाट टीक है, these are decent enough figures और मतलब COVID time में बेट से good figures basically I can say, और देखें प्लेस्मेंट पेज पर जब मैं इनके गया, यहाँ पे इनो ने details और दी हैं, वो ही 58.85 highest है, average package 10.47 है, median package 8 है, total number of offers थोड़े जादा लिखे में है, क्योंकि यह शर्द जादा updated होगा 377, और percentage भी 82 से बढ़के 86.57 हो गई ह मेरे साब से थोड़ा one month आगी का updated इनके placement page पे available data है, और data देख लिए ब्रांच वाइस जैसा मैंने का, CSE, CCE and ECE, देखें तीनों ब्रांच का, जो max है, वो same है, मतलब ही शादे Google के packages है, average आपको देख रहा है, CSE का सबसे ज़्यादा है, फिर CCE का and ECE, वो ही मैंने order आपको प्रांच प्रफिरेंस का अबुला था, and the same thing you can see in the median salary, companies थेखें सारी, बहुत थीक है, बदर अच्छी कंपनी है, आपको दिख रहा है, almost अच्छी कंपनी यहाँ पे रहती है, अच्छी लिस्त है, जो भी आप कंपनीस देखेंगे, तो मेरे भी students है, जिनका इनमें से इनमे आइडिया दिया गया है, it is like counseling में part के लिए 91 percentile plus को ही बुलाया गया last a lot हुआ है जो mechanical, that is around 94 percentile, EC is around 95 plus some percentile, CCE is 96.5 plus and CSE is 97 and plus 97 percentile आप समझ सकते हैं लगबग 30,000 के राइं का सबस आप मान सकते हैं, तो उससे पहले-पहले CSE भर गया है, और CSE की जैसी demands है, जैसा college कर रहा है, expect की साल थोड़ा सा और marginal increment हो जाया तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो you can make it out अगर आपकी 97 plus percentile बन चुकी है, तो you are rest assured कि अगर इस college में आप जाते हैं, तो आपको comfortably CSE मिल जाएगी, और बाकी मैं कहूंगा, CSE related last year का मेरा वीडियो जादा detail था, उसको आप देखिये, बाकी जो additional details is here के लिए थी, वो मैं आप तो के साथ share की है, so that was from my side, happy learning